उमरिया जिले में स्थित उमरार डैम में अज्ञात लोगों ने करीब 15 बोरी खाल और मांस सहित अन्य अवशेष फेंक दिया, जिससे नगर में हड़कंप मच गया। घटना की जानकारी के बाद जहां भाजपा ने इसकी कड़ी निंदा की है, वहीं अधिकारियों ने टीम के माध्यम से डैम से उक्त अवशेष को निकालते हुए सफाई की है। दरअसल मामला है ग्राम पंचायत ददरी स्थित बने सिंचाई विभाग के उमरार डैम का, जहां अज्ञात लोगों ने बोरियों में भरकर पशुओं के अवशेष फेंक दिए थे। वहीं इसी डैम से मुख्यमंत्री पेयजल योजना के तहत पानी भी शहरवासियों को पिलाया जाता है, जिसके बाद और स्थिति खराब हो गई। लोगों ने जहां इसका कड़ा विरोध किया, वहीं घटना के संज्ञान में आने के बाद अधिकारियों ने डैम का निरीक्षण भी किया है और नगरपालिका के माध्यम से सफाई कराई गई है, जिसमें करीब पंद्रह बोरियों में खाल, मांस सहित हड्डियों को बरामद किया गया है। गौरतलब है कि अचानक हुए इस कृत्य से सारा नगर स्तब्ध है। वहीं बड़ी बात तो यह है कि यदि इस प्रकार की घटना पर ध्यान नहीं दिया गया तो कभी कोई असामाजिक तत्व पंप हाउस के पास पानी में कोई जहरीला पदार्थ भी डाल सकते हैं, जिससे कोई बड़ी अनहोनी की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता।
ये एक तो सबसे पहले उमरिया के लिए बहुत बेहद ही शर्मनाक और दुखद घटना है और एक सोची समझी घटना कारित की गई है, क्योंकि वहाँ से नल जल योजना अंतर्गत पूरे उमरिया नगर को जल सप्लाई किया जाता है, जिसे आम नागरिक प्राप्त करता है और पीता भी है और उपयोग भी करता है। किंतु ये जो घटना कारित की गई है, ऐसा लगता है कि षड्यंत्र पूर्वक ये घटना की गई है, क्योंकि आज तक इसके पूर्व में कभी भी उमरिया जलाशय में, उमरार जलाशय में इस प्रकार की आ, मारे गए जानवरों को फेंकना नहीं पाया गया है। किंतु ठीक बकरीद के बाद ये घटना खुल के सामने आई और उस स्थान पे आई जहाँ से नल जल सप्लाई की जाती है। इससे ऐसा प्रतीत होता है कि सांप्रदायिकता भड़काने का प्रयास किया गया है एक विशेष समुदाय के द्वारा। और मैं कहता हूँ अगर ठीक है, अगर ऐसा नहीं था तो नल जलकूप में कार्य करने वाले लोग जो व्यक्ति हैं, जिला प्रशासन अधिकारियों से मेरा अनुरोध है कि उन व्यक्तियों से उस घटना के लिए जांच कार्रवाई करें और जो भी दोषी हो उनके खिलाफ कानून कानूनी कार्रवाई की जावे।
प्राप्त हुई थी कि जो बंधा है उमरार डैम है यहाँ से लगभग पाँच किलोमीटर तो वहाँ पे कुछ अपने जानवरों से के अवशेष फेंके गए थे बोरियों में भर के। तो हम हमारे सुबह जानकारी प्राप्त हुई थी, हमने अपनी सफाई की तत्काल टीम भेज के उसको साफ करवा दिया।
कितना था सर वो?
लगभग कर्मचारी द्वारा बताया जा रहा है कि लगभग पंद्रह बोरी के आसपास था, तो बोरियों में भरा हुआ था, उसको हमने तुरंत ट्रैक्टर और कर्मचारी भेज के क्लीन करवा दी।